नमस्कार दोस्तों, कल ipl का सोलहवां मैच खेला गया। रॉयल रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर यानी RCB ने युवा ओपनर देवदत्त पाडिक्कल के 101 रन और नाबाद विराट कोहली के बहत्तर रन के ऐतिहासिक हाफ सेंचुरी की बदौलत राजस्थान रॉयल्स को 10 विकेट से हरा दिया। यह इसकी इंडियन प्रीमियर लीग ipl के 2021 सत्र में लगातार चौथी जीत है। सीजन के सोलहवें मुकाबले में राजस्थान रॉयल्स ने पहले बैटिंग करते हुए 9 विकेट पर 177 रन बनाए। जवाब में बेंगलोर ने बिना विकेट गंवाए 16.3 ओवर में एक सौ इक्यासी रन बनाते हुए जीत दर्ज की। आइए हम बताते हैं इस मैच से जुड़ी हुई कुछ खास बातें। राजस्थान रॉयल्स की टीम शीर्ष क्रम की विफलता के बावजूद रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर RCB के खिलाफ 9 विकेट पर 177 रन बनाने में सफल रही। लगातार तीन मैचों में जीत से आत्मविश्वास से भरी रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के गेंदबाज ने कप्तान विराट कोहली के टॉस जीतकर गेंदबाजी करने के फैसले को सही साबित कर दिया। उसके लिए मोहम्मद सिराज ने 27 रन देकर के तीन विकेट चटकाए, जबकि हर्षल पटेल ने अंतिम ओवर में दो विकेट से सैंतालीस रन देकर कुल तीन विकेट हासिल किए। काइल जेमिसन, केन रिचर्डसन और वाशिंगटन सुंदर को एक एक विकेट मिला। राजस्थान रॉयल्स की बल्लेबाजी एक समस्या बनी हुई थी, जो इस मैच में भी भारी रही। कप्तान संजू सैमसन की बड़ी पारी खेलने की उम्मीद पूरी नहीं हो सकी, पर शिवम दुबे छियालीस रन बत्तीस गेंद पर और पाँच चौके दो छक्के और रियान पराग पच्चीस रन सोलह गेंदें खेली, चार चौके लगाए और कोई भी छक्का इनके बल्ले से नहीं आया, ने पाँचवें विकेट के लिए उनतालीस रन जोड़े और और अपनी टीम को एक सम्मानजनक स्कोर तक ले गए। राहुल तेवतिया की बात करें तो तेईस गेंदों में चालीस रन का योगदान दिया, इसमें चार चौके और दो छक्के जड़े। बल्लेबाजी का न्योता मिलने के बाद टीम ने पावर प्ले के तीसरे से पाँचवें प्रत्येक ओवर में एक एक विकेट गंवाया। जोस बटलर आठ से टीम को अच्छी शुरुआत दिलाने की उम्मीद थी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं कर पाए। तो दोस्तों, ये था कल के ipl मैच का आंखों देखा हाल। आशा करता हूँ कि हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और पसंद आया होगा। और 6000 रन बनाने वाले पहले विराट कोहली ipl में खिलाड़ी बन गए हैं, ये एक रिकॉर्ड भी कल के मैच का था। तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।